हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BEGC-133 और इसमें जो आपकी बुक है British Literature, इसमें हम आपके लिए क्वेश्चन लेकर के आ गए हैं, जिसमें क्वेश्चन के साथ साथ आपका आंसर भी है। Question with answer BEGC-133 British literature. तो इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी क्वेश्चन को मैं आपको बताऊंगा और इसको देख लीजिए, ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी Important questions है। अगर आप इन क्वेश्चनों को करके जाते हैं तो आप अपने एग्जाम्स में अच्छे से अच्छे मार्क्स को गेन कर सकते हैं। तो चलिए हम इन क्वेश्चनों को देखते हैं कि कौन-कौन से यहाँ पर क्वेश्चनों को दिया गया। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देखोगे, अ, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, how did the new discuss यहाँ पर किया गया है कि पह-, पहला क्वेश्चन को यहाँ पर देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये यहाँ पर रहा, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके रहेगा और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का यहाँ पर आंसर भी लिखा हुआ है, आप आंसर को पढ़ लीजिए, ठीक है। को-, आंसर जो है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर आप अच्छे से पढ़ लीजिए, आपको पूरा आंसर यहाँ पर यहाँ तक लिखा हुआ दिख जाएगा। यहाँ तक देखेंगे तो यहाँ तक आपको इसका आंसर दिख जाएगा। चलिए सेकंड क्वेश्चन पर चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन आपका ये रहा, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन ये रहा, इसको भी आप, अ, कर लीजिए। सेकंड क्वेश्चन जो है आपके लिए, ठीक है, इस चैप्टर से ही आपका रहेगा। सेकंड क्वेश्चन भी चैप्टर से रिलेटेड है। थर्ड क्वेश्चन भी आपके लिए, ये थर्ड क्वेश्चन ये रहा। जितने जित-, जितने भी इसमें क्वेश्चन है ना, इन सभी क्वेश्चनों को क्या करना है, आपको कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। इसमें जितने भी क्वेश्चंस दिए गए हैं इन सभी क्वेश्चन को आपको क्या कर लेना है, कंप्लीट करके जाना है। अगर आप इन सभी क्वेश्चनों को कंप्लीट करके जाते हैं ना, तो आप अपने एग्ज़ाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स को गेन कर सकते हैं। तो इसलिए इन सभी क्वेश्चन को आप सभी को कंप्लीट करके जाना है, क्योंकि आपको एग्ज़ाम, और इसको अगर आपको थोड़ा दिख नहीं रहा होगा तो आप इसको वीडियो को थोड़ा, अ, रोक करके भी आप देख सकते हैं कि आपको क्वेश्चन का आंसर जो देखना रहेगा, ठीक है। तो इन सभी क्वेश्चनों को देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री तो मैंने बता दिया था, तो क्वेश्चन नंबर थ्री तो मैंने बता दिया। इन सभी क्वेश्चनों को आराम आराम से देख लीजिएगा आप, अ, इसको थोड़ा सा, अ, वेट करके इसको वीडियो को रोक करके आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ यहाँ पर लिखा हुआ है और क्वेश्चन नंबर फोर्थ भी आपको करना है। अभी नाइनटीन सेंचुरी में भैया क्या हो रहा था उसके बारे में आपको बताना है। आगे चलिए, जितने भी क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं ना, इन सभी क्वेश्चनों को अगर आप करके जाते हैं तो आप अपने एग्ज़ाम्स में अच्छे से अच्छे मार्क्स को गेन कर सकते हैं। तो इसलिए इन सभी क्वेश्चन को कर लीजिएगा।
अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। हम आपके लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट, और देखिए मैं आपके लिए क्वेश्चन विथ आंसर भी लेकर के आया हूँ, ठीक है, तो इसको ज़रूर कर लिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, ठीक, तो ये दे रहा है यहाँ पर आप क्वेश्चन नंबर फिफ्थ भी कर लीजिएगा। इन सभी क्वेश्चनों को आप क्या करेंगे, कंप्लीट कर लेंगे। तो इसको भी देखते रहिए, जितने मैं यहाँ पर आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ सभी के सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से very important. Question number six भी आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा, ठीक है, इम्पोर्टेंट रहेगा, कर लीजिएगा, इसको भी करना है। क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ पर है, question number seven, question number eight, question number seven, question number eight, इन सभी क्वेश्चनों को क्या करना है, आपको कंप्लीट कर लेना है। Very important question and complete. Question number nine, इसको भी आपको कंप्लीट कर लेना है। एंड ये आपका है क्वेश्चन नंबर टेन, यहाँ पर है दोस्तों क्वेश्चन नंबर आपका है टेन, इसको भी आपको कंप्लीट कर लेना है। क्वेश्चन नंबर टेन को भी आपको क्या करना है, कंप्लीट कर लेना है, ताकि आपके एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स आएंगे, ठीक है। और आपको इसकी अगर pdf चाहिए, क्वेश्चन नंबर टेन में ई बी सी डी के अकॉर्डिंग है, तो, अ, यहाँ पर दिया गया है, जैसे बी है, सी है, तो आप इसको भी कंप्लीट कर लीजिएगा। इसमें फिर आपका यहाँ पर, यहाँ पर देखिएगा डी, यानी फोर, चार क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर टेन में चार है, ए बी सी डी करके है ऑप्शन है, उसको भी आप कर लिया। अब सैंपल नम-, पेपर नंबर हमारा टू आ रहा है। देखिए इसमें मैं आपको टोटल तीन सैंपल पेपर दिखाऊंगा। अगर आप इन तीनों सैंपल पेपर को कर लेते हैं तो आप एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स को गेन कर सकते हैं। सैंपल पेपर थ्री आ गया है और सॉरी टू आ गया है, और सैंपल पेपर टू का क्वेश्चन नंबर वन पहला क्वेश्चन रहा, इसको आप देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड, ये भी आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। सभी के सभी क्वेश्चन क्या हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो इसे कर लीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पर है, ये भी आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री, इस क्वेश्चन को भी आपको करके जाना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को भी आप कर लीजिएगा।
question number 3 यहाँ पर देखिए question number 4 and question number 5, question number 4 and question number 5 भी वेरी Important questions है, इनको भी आपको कंप्लीट कर लेना है। चलिए जितने भी मैं क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं सभी के सभी क्वेश्चनों को आपको देख लेना है, क्योंकि आपके एग्जाम्स आ रहे हैं और एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सभी के सभी क्वेश्चन क्या है आपके बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। Question number 6 and question number 7, इसको भी क्या करना है आपको कंप्लीट कर लेना है। आप इसको अगर थोड़ा सा अच्छे से देखेंगे तो आपको क्वेश्चन दिख जाएंगे। तो आप इसको ना वीडियो की क्वालिटी को आप थोड़ा एक्सटेंड कर लेना, बढ़ा लेना और एडवांस में जा कर के, और वन, वन जीरो एट जीरो पे अगर आप देखेंगे वीडियो क्वालिटी करके तो आपका ये वीडियो अच्छे से दिख जाएगा। लास्ट में अगर आपको इसके pdf चाहिए, ठीक है, अगर आपको इसका pdf चाहिए तो मैं आपको अभी बताऊंगा वीडियो के लास्ट में कि इसका pdf आपको कैसे मिलेगा। Question number 8 and question number 9, इसको भी आप कर लीजिएगा। इस वीडियो का जो pdf है वो आपको मिल जाएगा। अब वीडियो का pdf कैसे मिलेगा अभी मैं आपको बताऊंगा, लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए। देखिए क्वेश्चन नंबर 10, और क्वेश्चन नंबर 10 का ये, ये जो आपका लिखा है या शॉर्ट में आपको लिखना है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आपका देखेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 10 का बी और 10 का सी एंड 10 का डी, यानी जो क्वेश्चन नंबर आपका 10 है, क्वेश्चन नंबर 10 में जो आपके क्वेश्चन है ए बी सी डी के अकॉर्डिंग आपके क्या रहेंगे यहाँ पर क्वेश्चन रहेंगे। और यहाँ पर हमारा सैंपल पेपर नंबर 2 ख़त्म हो गया है। अब हमारा न्यू सैंपल पेपर आएगा, सैंपल पेपर नंबर 3, जो कि ये भी आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो सैंपल पेपर नंबर 3 हमारा स्टार्ट हो गया है, आ गया है। तो सैंपल नंबर पेपर 3 को हम देखते हैं। ये जो आपका एग्ज़ाम होगा BEGC 133 British literature, BEGC 133 British literature, 100 marks का एग्ज़ाम होगा, 3 आवर्स का एग्ज़ाम होगा। कितना? 100 मार्क्स का एग्ज़ाम होगा एंड 3 आवर्स का एग्ज़ाम रहेगा। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखेंगे, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कर लेना भाई, इंपॉर्टेंट रहेगा, सभी के सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं और सभी के सभी क्वेश्चन 20 मार्क्स के हैं, 20 मार्क्स के हैं। तो उसी के अकॉर्डिंग अच्छे से आप इनकी प्रिपरेशन करके जाइए, अच्छे से अच्छे प्रिपरेशन कर जाइए ताकि आपको एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स मिल सकें। Question number second very important, question number third इन सभी क्वेश्चनों को आप वीडियो को रोक करके या इसको स्टॉप करके आप इसके आंसर को देख सकते हैं। Question number two and three, next question आ रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को भी आपको करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका फोर्थ रहा। और pdf आपको कैसे मिलेगा, दिस, अ, जो आपको pdf देख रहे हैं, pdf आपको कैसे मिलेगी मैं आपको लास्ट में बताता हूँ, तो इसके कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर, अगर आपको pdf चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं pdf आपको दे दूंगा, ठीक है। वैसे भी मैं आपको लास्ट में भी बताता हूँ। Question number fifth, question number fifth भी आपको अच्छे से कर लेना है। अब यहाँ पर देखेंगे आप जो क्वेश्चन नंबर आपका six and question number seven, all question very important, और इसीलिए इन सभी क्वेश्चन को आपको कंप्लीट करके जाना है, ठीक है। इसलिए इन सभी question paper को आप अपने एग्जाम में अगर अच्छे से अच्छे मार्क्स गेन करना चाहते हैं तो इनको complete. Question number eight, every question paper, three question paper और every question paper are ten, total thirty question. Total मैं आपको थर्टी Important Question के क्वेश्चन विथ आंसर बता रहा हूँ और इन सभी को कंप्लीट करके जाइएगा। क्वेश्चन नंबर जो आपका एट रहा, इसको आप देख लीजिए, सभी से सभी क्वेश्चन करके जाइए आप लोग, ठीक है। सभी के सभी जितने भी क्वेश्चन हैं उनको करके जाना है। क्वेश्चन नंबर आपका nine, okay, and question number ten. Question number ten का A B and C. Question number ten, अ, चा-, फो-, अ, चार में डिवाइडेड है, A B and C. Are question को कंप्लीट कर लीजिएगा। ए और बी तो मैंने बता दिया था। क्वेश्चन नंबर टेन का सी एंड डी, ये यहाँ पर रहा, यहाँ पर देखें, ठीक है। इन सभी क्वेश्चन को आपको क्या करना है, कंप्लीट करके जाना है, जो कि आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर आप इन सभी क्वेश्चन को करके जाते हैं तो आप अपने एग्जाम्स में अच्छे से अच्छे मार्क्स को गेन कर सकते हैं। अगर ये आपको pdf चाहिए तो आप मुझे बता देना, मैं इस pdf का लिंक, ध्यान से ये सुन लीजिए, इस pdf का लिंक, दिस pdf का लिंक आप इसे डाउनलोड इजीली कर सकते हैं। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा कर के इस pdf को डाउनलोड कर पाएंगे। तो इस बात को ध्यान रखना कि pdf का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसलिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अच्छे से अच्छे लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल के बारे में आप अपने फ्रेंड को बताइए। ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। मैं आपको क्वेश्चन विथ आंसर बता रहा हूँ, बहुत सारे लोग होंगे जो आपको इसका क्वेश्चन आंसर बता देंगे। मैं आपको pdf भी दे दूंगा, बिल्कुल मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं यहाँ पर लिंक दे दूंगा, आप गूगल ड्राइव का लिंक रहेगा, आप इजीली उसको एक्सेस कर पाएंगे और आप इसका क्वेश्चन विथ आंसर ले सकते हैं। ठीक है, तो इसलिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए जब बड़ी से बड़ी मात्रा में, और आप सभी का दिन शुभ हो और अपने एग्जाम को अच्छे से अच्छे दीजिए। कोई भी चिंता लेने, करने की ज़रूरत नहीं है, आपके एग्जाम अच्छे से अच्छे हो जाएंगे और आपको एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स आएँ। तो आप सभी को एग्जाम के लिए ढेरों शुभकामनाएं, बहुत सारा बधाइयाँ और मैं बोलूँगा अच्छे से अच्छे मार्क्स लेकर गए। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.